Kanya राशि वाले दोस्तों, अगस्त माह में आपकी राशि का लाभ भाव बेहतरीन स्थिति में रहेगा, जो अगस्त माह को लाभप्रद बना देगा। भाग्य, धन, सुख और समृद्धि आएगी। वीडियो में विस्तार से इस पर चर्चा करेंगे, इसलिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Kanya राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? Kanya राशि के अलावा Kanya लगन वाले दोस्त भी इस वीडियो को देख सकते हैं। शुरुआत करते हैं स्वास्थ्य से। दोस्तों, पूरे महीने राशि स्वामी बुध बारहवें भाव बाधक स्थान पर संचार करेगा, इसलिए बुध की स्थिति कुछ कमजोर रहेगी, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी कर सकती है। इसलिए अगस्त माह में स्वास्थ्य के प्रति जागरूक बने रहें, स्वास्थ्य की अनदेखी ना करें, साफ सफाई और स्वच्छता पर अधिक ध्यान दें। अगर आवश्यक है तो ही बाहर का खाना खाएं, नहीं तो बाहर के खाने से परहेज करें। बात करें शिक्षा की तो विद्यार्थियों के लिए अगस्त माह अनुकूल रहेगा। पूरे महीने पंचम भाव का स्वामी शनि छठे भाव पर वक्री अवस्था में संचार कर मजबूत स्थिति में रहेगा। शनि की मजबूत स्थिति से विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा कार्य करेंगे। प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों को भी समय की शुभता का भरपूर लाभ मिलेगा। वह विद्यार्थी जो सरकारी संस्थानों से जुड़ने की इच्छा रखते हैं, उनके लिए सतारह अगस्त तक का समय काफी सकारात्मक बना हुआ है। इस अवधि में सरकार कारक सूर्य का लाभ पर संचार सरकारी कार्यों में सफलता दिलाएगा। हायर स्टडी करने के लिए या विदेश में शिक्षा ग्रहण करने के लिए सरकारी ऋण की आवश्यकता तो प्रयास करने से सरलता से उपलब्ध हो सकता है। बात करें प्रेमियों की तो Kanya राशि वाले प्रेमियों के लिए अगस्त माह आनंदमय और रोमांचकारी बना रहेगा। सात अगस्त से लेकर पूरे महीने तक प्रेम प्यार भाव पर प्रेम प्यार और रोमांचकारक शुक्र की दृष्टि प्रेम संबंधों को मधुर, मजबूत और पक्के रूप से स्थापित करने का कार्य करेगी। प्रेमी जन प्रेम संबंधों और रोमांस के मोर्चे पर आनंद, रोमांच और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। सात अगस्त के बाद सिंगल दोस्तों के सूने और वीरान पड़े प्रेम जीवन में भी बहार आ सकती है। प्रेम संबंधों के रास्ते परेशानी पैदा कर रहे शत्रुओं से भी छुटकारा मिलेगा। बात करें शादीशुदा दोस्तों अर्थात दंपत्य जीवन की तो आपकी राशि के दंपत्य भाव के स्वामी गुरु पूर्ण माह अष्टम भाव पर राहु के साथ संचार करेंगे, इसलिए दंपत्य जीवन के संबंध में गुरु की स्थिति कुछ नाजुक बनी हुई है, नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रही है। वह दोस्त जिनकी जन्म कुंडली का दंपत्य भाव भी पापग्रस्त है, उनके लिए परिस्थितियां अत्यधिक प्रतिकूल बनी हुई है। इसलिए वह दोस्त दाम्पत्य जीवन में छोटी छोटी बातों को तूल ना दें, जीवन साथी के साथ स्नेह और मधुरता में कोई कमी ना करें, एक दूसरे की भावनाओं और विचारों का आदर करें, ससुराल पक्ष के साथ भी संबंधों को ना बिगड़ने दें। दोस्तों, अब ग्रहों के राशि परिवर्तन पर एक नजर डालते हैं और साथ साथ में जीवन के अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर बात करेंगे। अगस्त माह में सबसे पहले भोग विलास, लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों के कारक शुक्र का राशि परिवर्तन है। यह पहला ही राशि परिवर्तन कन्या वालों को मौज करवा देगा, अत्यधिक लाभप्रद साबित होगा। सात अगस्त तक शुक्र व्यय भाव पर संचार करेगा। आपकी राशि के धन और भाग्य भाव के स्वामी शुक्र की सात अगस्त तक स्थिति खर्चों में वृद्धि करने वाली है, इसलिए सात अगस्त तक फालतू के खर्चों पर लगाम लगाने की आवश्यकता रहेगी। अनावश्यक खर्चों के प्रति सतर्क रहें। सात अगस्त को शुक्र राशि परिवर्तन कर व्यय भाव से निकलकर आय भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब शुक्र खर्चों में वृद्धि नहीं बल्कि धन के आवागमन में तेजी करेगा। आपका आर्थिक ग्राफ बेहतर प्रदर्शन करेगा। भाग्य, धन, सुख और समृद्धि आएगी। शुक्र के लाभ पर संचार से मित्रों के माध्यम से भी लाभ के योग बनेंगे। खासकर स्त्री मित्रों के सहयोग से लाभ होगा। स्त्री पक्ष के माध्यम से भी लाभ के अनुकूल अवसर मिलेंगे। व्यापारी दोस्तों के लिए भी शुक्र की यह स्थिति अत्यधिक लाभप्रद बनी हुई है। खासकर स्त्रियों से संबंधित वस्तुओं का कार्य व्यापार करने वाले व्यापारी दोस्तों को प्रचुर मात्रा में धन लाभ होगा। लग्जरी गैजेट्स, महंगे वस्त्र, महंगा फोन, वाहन और अन्य सुख साधनों में भी वृद्धि के योग बनेंगे। आर्थिक दृष्टिकोण से शुक्र की यह स्थिति अत्यधिक लाभप्रद रहेगी। आपका आर्थिक ग्राफ ऊपर की ओर चलना शुरू कर देगा। कुल मिलाकर अगस्त माह का पहला राशि परिवर्तन ही कन्या वालों के लिए अत्यधिक शुभ और लाभप्रद रहेगा। शुक्र के बाद ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्यदेव का राशि परिवर्तन है। सतारह अगस्त तक सूर्यदेव भी लाभ पर संचार करेंगे। लाभ पर सूर्य का संचार भी अत्यधिक लाभप्रद है। विभिन्न प्रकार के लाभ प्रदान करने वाला है। लाभ पर हर एक ग्रह का संचार अपने कारकत्व के अनुसार लाभ प्रदान करता है। इसलिए सरकार, राज्य, उच्च पदवी, मान सम्मान, पिता और आरोग्य कारक सूर्य का लाभ पर संचार आपके रोब और रुतबे में वृद्धि कर यश, पद, प्रतिष्ठा सब कुछ दिलाएगा। समाज में पिता का भी गौरव बढ़ेगा। सरकार और पिता के माध्यम से लाभ के प्रबल योग बन रहे हैं। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा कोई कार्य करना तो सतारह अगस्त से पहले उस कार्य को निपटा लेना अधिक लाभप्रद रहेगा। नौकरी पेशा दोस्तों के भी अपने से वरिष्ठ अधिकारियों और उच्च अधिकारी वर्ग के साथ मित्रतापूर्ण संबंध बनेंगे। उनके सहयोग से अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। मित्रों पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा, वह भी आपके प्रभाव को स्वीकार करेंगे। व्यापारी दोस्तों को सरकारी नीतियों से लाभ होगा। सरकारी दखल से व्यापार के रास्ते पेश आ रही परेशानियां दूर होंगी। सतारह अगस्त को सूर्य भी राशि परिवर्तन कर बारहवें भाव में प्रवेश कर जाएगा। इस भाव पर सूर्य नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है, परंतु आपकी राशि के बारहवें भाव पर सूर्य नकारात्मक नहीं सकारात्मक ऊर्जा पैदा करेगा, क्योंकि आपकी राशि के बारहवें भाव का स्वामी सूर्य है। बारहवें भाव के स्वामी सूर्य का अपने भाव पर संचार सकारात्मक रहेगा, इसलिए सूर्य के सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। खर्चों में कमी आएगी। कर्म भाव के स्वामी बुध और सूर्य दोनों के बारहवें भाव पर संचार से कार्य व्यापार के सिलसिले में यात्रा करने के मौके मिलेंगे। यह यात्रा लंबी दूरी की भी हो सकती है। विदेश से संबंधित अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। व्यापार कारक बुध और सूर्य दोनों की बारहवें भाव पर स्थिति से वह व्यापारी दोस्त जो अपने कार्य व्यापार का विस्तार विदेश तक करने के इच्छुक हैं और इसके लिए प्रयासरत भी हैं, उनके प्रयासों में भी तेजी आएगी। इच्छा पूर्ण के योग बनेंगे। यह योग सोशल मीडिया के माध्यम से भी हो सकते हैं। सोशल मीडिया के माध्यम से विदेश से तार जुड़ेंगे। अगस्त माह में अंतिम राशि परिवर्तन मंगल का है। 18 अगस्त को मंगल भी राशि परिवर्तन कर प्रथम भाव अर्थात आपकी राशि में प्रवेश कर जाएगा। आक्रामक, लड़ाकू और क्रोधी ग्रह मंगल का राशि पर संचार आपके स्वभाव में भी क्रोध, आवेश और उग्रता का भाव पैदा करेगा। सामान्य से अधिक क्रोध बने बनाए कार्य बाधित कर सकता है, इसलिए 18 अगस्त के बाद क्रोध पर नियंत्रण रख मंगल जनित ऊर्जा का उचित लाभ उठाएं। राशि पर मंगल का संचार जोश, उत्साह, उमंग और ऊर्जा शक्ति में वृद्धि करेगा। अन्य ग्रहों की गोचर में यथास्थिति बनी रहेगी। पूर्ण माह शनि शत्रु स्थान पर वक्री अवस्था में संचार करेगा। शनि की यह स्थिति शत्रुनाशक का कार्य करेगी। शत्रु आपसे खौफ खाएंगे तथा आंखें मिलाने की भी हिम्मत नहीं करेंगे। शत्रुओं की चिंता परेशानी शनि पर छोड़ दें। कोई मुश्किल हालात पैदा होते हैं तो शनि सरलता से उन हालातों से बाहर ले आएगा। छठे भाव पर शनि के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं, इसलिए शनि की स्थिति पूर्ण रूप से आपके पक्ष में है। शत्रुओं के साथ साथ रोगों और ऋण का भी सफाया होगा। ऋण से संबंधित कोई उलझे हुए मामले हैं तो वह मामले भी सुलझते हुए दिखाई देंगे। किसी भी प्रकार के ऋण की आवश्यकता तो प्रयास करने से सरलता से उपलब्ध हो सकता है। शनि का छठे भाव अपने भाव पर संचार विघ्न, बाधा और विपत्तियों का नाश करेगा। अष्टम भाव पर गुरु चंडाल योग बना रहेगा, परंतु कुछ समय शेष रह गया है।
इस योग से मुक्ति का। इस योग से मुक्ति कन्या वालों के लिए हर प्रकार से उत्तम रहेगी। कुल मिलाकर ग्रह गोचर के अनुसार कन्या वालों के लिए अगस्त माह अनुकूल बना रहेगा। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।